Welcome back to my channel Aao sikhe aj.
Hey student, aao sikhe aj के चैनल में आप सभी का स्वागत है। एंड मेरा नाम कनक है और मेरे इस चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे कोचिंग मेंबर बनना चाहते हैं, यानी कि आप और भी जल्दी से इंग्लिश सीखना चाहते हैं और इस फैमिली को और बड़ा करना चाहते हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जो कि बिल्कुल फ्री है। लेकिन अगर आप हमारी कोचिंग ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप इस नंबर पे अभी कॉल कर सकते हैं। लेकिन रुकिए, पहले वीडियो देख लीजिए, उसके बाद कॉल कर लीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं और कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मैसेज ज़रूर कीजिएगा। चलिए let's get start. तो आज हम करने वाले हैं बुक रीडिंग, जिसमें आपको सभी रूल्स के साथ मैं रीडिंग कराने वाली हूँ। पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट कर।
चैप्टर है अ लेटर टू गॉड। आ हमेशा याद रखिए, ए को हमेशा आ पढ़ना है। आप अगर इसे ए पढ़ते हैं तो वो गलत है। लेटर, क्योंकि एल को ला पढ़ रहे हैं और ई को बीच में हमेशा ए पढ़ते हैं। बहुत से बच्चों का डाउट होता है कि ई के बाद एक लेटर छोड़ के ई भी तो है, तो हमें इसको ई पढ़ना चाहिए था, लेकिन ये गलत क्यों है? यहाँ पर हम इसे ए क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि देखिए यहाँ पर जो ई आर है ना, उसको हम आर पढ़ रहे हैं। अब क्योंकि हम ई को आ पढ़ रहे हैं तो ये जो हमारा ई है वो आ बन गया। तो मैंने बोला था, या फिर आपने किसी से भी सुना कि ई के बाद एक लेटर छोड़ के ई होता है तभी हम ई को ई पढ़ते हैं। लेकिन ये जो ई है ये ई नहीं रहा, ये आ बन गया है, इसीलिए हम इसे लेटर पढ़ रहे हैं। ठीक है, टू। वैसे तो ओ को सभी जगह हम ओ पढ़ते हैं, लेकिन हमेशा टू में आपको ऊ ही पढ़ना है, तो इसको क्या पढ़ेंगे? टू। उसके बाद गॉड, तो जी को हम गा पढ़ते हैं। अगर जी के बाद कोई भी कॉन्सोनेंट होता है या ओ होता है तो जी को गा पढ़ा जाता है। ओ को हम ओ पढ़ेंगे सभी जगह, याद रखिए। सिंपल ओ को ओ ही पढ़िए, डी को डो। तो a letter to God, a letter to God. ठीक है, यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बता दूँ कि आज से हम बुक रीडिंग की क्लासेस स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें रेगुलर क्लास तो होगी लेकिन सबसे ज़्यादा रीडिंग की क्लास होगी और कुछ बीच में क्लासेस आपकी रीडिंग रूल्स और राइटिंग रूल्स की होगी। तो रेगुलर रीडिंग की क्लास आपकी, ये समझ लीजिए, आपकी 4 दिन आपकी रीडिंग की क्लास होगी और जो बचे आपके 7 डेज़ होते हैं ना, तो बाकी जो डेज़ बचेंगे या तो उसमें आपकी स्पेलिंग की क्लास होगी या रीडिंग की। ठीक है, तो चलिए, अगर आप चाहते हैं रेगुलर रीडिंग करना, बुक रीडिंग सीखना चाहते हैं, तो आप अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप रेगुलर बुक रीडिंग सीख सकें। चलिए अब हम आगे पढ़ लेते हैं। एक मिनट रुकिए, थोड़ा सा पेज को सही कर लेती हूँ। तो यहाँ पर जैसे आप देख रहे हैं, तो यहाँ पर We for, अब देखिए पहले बी ई को बी पढ़ेंगे। अब आप सोचे होंगे कि मैंने आपको बताया कि ई को ई पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पर हम इसे ई पढ़ रहे हैं, लेकिन ए क्यों नहीं पढ़ रहे? क्योंकि देखिए मैंने आपको एक चीज़ और बताई थी कि जो दो लेटर होते हैं ना, जैसे बी हो गया, शी हो गया, ही हो गया, उसमें हमेशा ई को ई पढ़ा जाता है। तो इसमें हमें बी पढ़ना है और इसे फोर पढ़ना है, क्योंकि ओ को तो ओ ही पढ़ते हैं और लास्ट वाले ई को हम नहीं पढ़ते हैं। तो ये क्या हो गया, we four, we four, ठीक है। यू, वैसे तो ओ यू को हम और भी तरीके से पढ़ते हैं, लेकिन ज़्यादातर ओ यू को ऊ पढ़ा जाता है। तो इस सारे रूल्स को सीखने के लिए आप कोचिंग भी ज्वाइन कर सकते हैं, स्क्रीन पे आपको नंबर दिख रहा होगा। इसको देखिए, वैसे तो हम ई ए को ई पढ़ते हैं, लेकिन अगर ई ए डी से पहले होता है तो हम इसे ए पढ़ते हैं, तो इसीलिए हम इसे रीड भी पढ़ते हैं और रेड भी पढ़ते हैं। अब आप कहेंगे मैम इसे तो रीड पढ़ रहे हैं और आप कह रही हैं कि अगर डी से पहले ई ए होता है तो हम उसे ए पढ़ते हैं। देखिए इसको आप रीड भी पढ़ सकते हैं, रेड भी पढ़ सकते हैं। अब सबसे ज़्यादा हम इसे रीड ही पढ़ें, क्योंकि अगर ये पास्ट में है, पास्ट फॉर्म है तो इसे रेड पढ़ा जाएगा, और ये फर्स्ट फॉर्म है तो आपको इसे, यानी कि प्रेजेंट फॉर्म है तो आपको इसे रीड पढ़ना है। यानी कि अगर ये फर्स्ट फॉर्म होगी तो रीड पढ़ेंगे, सेकंड फॉर्म होगी तो रेड पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद आगे देख लेते हैं दे। हमेशा याद रखिए THEY को दे पढ़ते हैं, लेकिन EY को वैसे दे के अलावा सभी में ई ही पढ़ना है। से, एस को सा पढ़े हैं, AY को ए पढ़ते हैं, तो ये हो गया आपका से। फेथ, एफ को फा पढ़ा, AI को ए पढ़ते हैं, TH को था पढ़ते हैं, तो ये हो गया फेथ। Can, सी को का पढ़ा, ए को ए पढ़ेंगे, एन को ना पढ़ेंगे, यानी कि can. Move, आप देखिए यहाँ पर मैंने आपको हमेशा सिखाया है कि ओ को हम ओ पढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पर हम इसे ओ को ऊ क्यों पढ़ रहे हैं? क्या ओ को ऊ भी पढ़ा जाता है? हाँ, ओ को ऊ भी पढ़ा जाता है, लेकिन कुछ ही वर्ड मीनिंग में। सिर्फ टोटल दो वर्ड मीनिंग होती है, एक होती है मूव और दूसरी होती है प्रूव। तो यही कुछ एक दो वर्ड मीनिंग है जिसमें ऊ पढ़ते हैं, बाकी कहीं मत पढ़िएगा। उसके बाद इसे माउंटेन बोलते हैं, माउंटेन भी पढ़ते हैं और माउंटन भी पढ़ते हैं, क्योंकि AI को हम आ का साउंड भी पढ़ सकते हैं और उसमें ए का भी पढ़ सकते हैं। बहुत से बच्चे इसे माउंटेन पढ़ते हैं, बहुत से माउंटेन पढ़ते हैं, तो दोनों ही राइट है। तो एम को माँ पढ़ा, ओ यू को आऊ पढ़ा, एन को ना पढ़ा, यानी कि मा ऊ तो माउंट, उसके बाद टेन या टन, माउंटेन या माउंटेन्स, ठीक है। बट you को बीच में हमेशा आ पढ़ते हैं तो बट हो गया, और इसे भी हम what he पढ़ेंगे क्योंकि यहाँ पर हमारा एच साइलेंट होता है, ठीक है। सुड, यहाँ पर आप इसे सुड पढ़ेंगे क्योंकि एल यहाँ पर साइलेंट है, तो इसे सुड पढ़े, सुल्ड ना पढ़े, ठीक है। उसके बाद जैसे वी, तो ये तो मैंने बताया कि जो दो लेटर के वर्ड होते हैं उसमें अगर ई होता है तो ई को ई पढ़ा जाता है, तो वी हो गया। उसके बाद पुट, क्या पढ़ेंगे? पुट। अब आपका मन में एक डाउट होगा कि मैम आपने बोला कि यू को बीच में हम आ पढ़ते हैं तो हम इसे पुट क्यों पढ़ रहे हैं? क्योंकि देखिए यू को हमेशा हम आ ही पढ़ेंगे, लेकिन कुछ 4-5 वर्ड मीनिंग ऐसी होती है जिसमें यू को ऊ पढ़ा जाता है। जैसे एक तो आपको पता होगा पुट, दूसरा आपका bull, full, puss, puts and pussy. कुछ स्पेशल वर्ड मीनिंग होती है जिसमें हम ऊ पढ़ते हैं, बाकी सभी जगह आ पढ़ना है, ठीक है। बाकी आप और अच्छे से सीखने के लिए कोचिंग भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें आपको सारे नोट्स भी मिल जाएंगे। इसको आर पढ़ते हैं, वैसे आप इसे आर भी पढ़ सकते हैं, लेकिन आर पढ़े तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। उसके बाद जैसे इसको क्या पढ़ेंगे? फेथ। अभी मैंने बताया यहाँ पर इन, शुरू में आई को ई पढ़ा जाता है तो ये इन ही रहेगा, ये क्वेश्चन मार्क होता है। उसके बाद दिस, अब आप कहेंगे मैम ये क्यों बता रही हैं क्वेश्चन मार्क वगैरह, तो देखिए अगर आप अच्छी इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो आपको हर एक चीज़ की नॉलेज होनी चाहिए कि क्वेश्चन मार्क को क्या बोलते हैं, डॉट क्या होता है, ये जो आप देख रहे हैं ये डॉट होता है। तो जब तक अच्छे से इंग्लिश नहीं सीखेंगे, अगर आप ऐसे पढ़ते हैं ना जैसे faith in question mark, this is the question, this is story, इस तरीके से अगर आप पढ़ते हैं तो आपको जो सामने वाला, जो पढ़ने वाला, कोई भी टीचर भी अगर आपको पढ़ते हुए सुनेगा तो उसको लगेगा कि हाँ भाई इसकी इंग्लिश भी अच्छी है और इसकी नॉलेज भी अच्छी है। तो आपको दोनों चीज़ों में अच्छा बनना है। मैं चाहती हूँ कि मेरे कोचिंग के बच्चे, मेरे यूट्यूब के बच्चे जो भी यहाँ वीडियो देख रहे हैं, उन्हें सब कहें कि वाह क्या इंग्लिश है, इन वे बच्चे बहुत अच्छे हैं पढ़ने में। तो मैं आपकी तारीफ़ चाहती हूँ, इसीलिए मैं आपको एक एक चीज़ को अच्छे से समझा रही हूँ। उसके बाद this is this, आप देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है कि मैम इसे द पढ़े या फिर हम इसे था पढ़े। तो देखिए मैं बच्चों को सिंपल तरीका बताती हूँ कि शुरू में कहीं पर भी अगर आपका TH है तो सबसे ज़्यादा उसको दा ही पढ़ा जाता है, तो आप ज़्यादातर उसे दा ही पढ़ें, कुछ वर्ड मीनिंग को छोड़ के था पढ़ते हैं, यानी कि कुछ वर्ड मीनिंग में था पढ़ते हैं लेकिन सबसे ज़्यादा दा पढ़ते हैं। तो मैं चाहती हूँ कि आप सबसे ज़्यादा वाले को चुनें, क्योंकि अगर मैं आपको बोलूँ कि 100 में से 95% दा पढ़ते हैं और 5% था पढ़ते हैं, तो आप भी यही सोचेंगे भाई पहले 95 ज़रूरी है या 5% ज़रूरी है। तो आपको उस तरीके से याद करना चाहिए। This is, अब आपका एक और डाउट है कि मैम आपने ये तो बता दिया लेकिन एस को जा क्यों पढ़ रहे हैं, एस का बड़ा डाउट रहता है कि उसको कैसे, तो याद रखिएगा शुरू में तो एस को आपको सा पढ़ना है, लेकिन बीच और लास्ट में एस को सबसे ज़्यादा जा पढ़ा जाता है। हाँ कुछ में सा भी पढ़ते हैं जब वो आधा एस होता है तब, ठीक है।
उसके बाद जैसे आपने देखा इसमें हमने दिस पढ़ा लेकिन दिस नहीं पढ़ा। अब आप कहेंगे मैम आपने बोला एस को हम जा पढ़ते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पर तो हम दिस पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर हम क्यों उस तरीके से पढ़े हैं? क्योंकि देखिए मैंने बोला कुछ वर्ड मीनिंग में अलग तरीके से पढ़ा जाता है, लेकिन सबसे ज़्यादा हम जा पढ़ते हैं। तो कुछ में अब आप कहेंगे कि मैम अगर हम कुछ में जा पढ़ देते हैं तो फिर तो हमारा गलत हो जाएगा ना आंसर। मैं समझती हूँ आप सही कह रहे हैं। इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बना रखी है जिसमें मैंने बता रखा है कि एस को बिल्कुल फिक्स तरीके से जा और शाह कब पढ़ा जाता है। उसके लिए आप मेरी वीडियो देख सकते हैं, मैं कमेंट बॉक्स में आपको उस वीडियो का लिंक शेयर कर दूँगी, ठीक है। उसके बाद जैसे इसको दा पढ़ा जाता है या फिर आप दी भी पढ़ सकते हैं। दा और दी में कन्फ्यूज़न होते हैं कि इसको हम दा पढ़ें या फिर दी पढ़ें। तो देखिए इसको सबसे ज़्यादा आप दा ही पढ़ें, क्योंकि दी जब पढ़ते हैं जब आप जैसे इसके आगे वाला जो वर्ड आपका जो भी वर्ड मीनिंग होगी अगर उसके शुरू में वोवल से मात्रा है तो आप इसे दी पढ़ेंगे, और अगर कॉन्सोनेंट है तो आप इसे दा पढ़ेंगे, लेकिन सबसे ज़्यादा दा ही पढ़ा जाता है, तो नॉर्मली दा याद रखिए। क्वेश्चन, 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 क्योंकि यहाँ पर देखिए टी हमेशा याद रखिए STION कहीं पर भी होता है तो इसको सचन पढ़ते हैं। वैसे तो हम हमेशा TION को सन पढ़ते हैं, लेकिन अगर एस आ जाता है तो वो टी हमारा चा बन जाता है, तो उसे चन पढ़ा जाता है, तो स चन। तो ये चीज़ भी याद करने वाली है। तो क्वेश्चन, इसीलिए हम उसे क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन नहीं क्वेश्चन, ठीक है। This story, ऐसा अगर शुरू में होता है तो आप इसे इस पढ़िए, क्या पढ़ेंगे? इस पढ़िए, इस स्टोरी। आप कहेंगे लिखा तो ई नहीं जाता, लिखा नहीं जाता लेकिन पढ़ा जाता है। हम लिखा हुआ नहीं देखते हैं तभी तो हम गलत पढ़ते हैं, तो स्टोरी पढ़ा जाता है, सटोरी तो नहीं पढ़ते। तो हमेशा याद रखिए स्टार्टिंग में सबसे ज़्यादा आधा एस होगा, याद रखिए आधा शाह होगा तब, पूरा शाह होगा तब नहीं। यहाँ पर आधा कैसे पता चलेगा? देखिए जब भी दो कॉन्सोनेंट साथ में होते हैं, कॉन्सोनेंट जो मात्रा नहीं होते हैं, जब दो कॉन्सोनेंट साथ में होते हैं और उनके बीच में कोई मात्रा नहीं होती है तो पहला वाला आधा माना जाता है। तो ये आपका शाह जो है आधा है, तो जब भी आधा शाह शुरू में होगा तो आप उसे इस पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये क्या होगा, इस स्टोरी, क्योंकि लास्ट वाले वाई को ई पढ़िए, स्टोरी हो गया। इसके बाद ये जो वर्ड होते हैं ज़्यादा डिफिकल्ट होते हैं, इसको कैसे पढ़ना है? तो पहले इसे डे पढ़े या डी पढ़े, डेली पढ़े या फिर डिली पढ़े। तो बहुत डाउट रहते हैं बच्चों के कि क्या पढ़ना सही रहेगा। तो ये मैं आपको बता दूं कि सही तरीका इसका क्या है। देखिए सबसे पहले आपको एक चीज़ याद रखनी चाहिए। अब देखिए आपका डाउट है कि इसे डे पढ़े या फिर डी पढ़े, तो याद रखिए आपको वैसे तो ई पढ़ना होता है दो लेटर में, लेकिन यहाँ पर आप इसे डे पढ़ें। अब आप कहेंगे कि ऐसा क्यों, हम इसे डी क्यों नहीं पढ़ सकते? क्योंकि देखिए अगर डी ई आएगा तो सबसे ज़्यादा उसे डे ही पढ़ें, डी पढ़ने से ज़्यादा डे पढ़ें। आपको बस इतना याद रखना है कि डी ई को डे ही ज़्यादातर पढ़ा जाता है, तो आप इसे डे ही पढ़ेंगे। तो ये क्या होगा, डे ली। आपको बड़ी वर्ड मीनिंग को पढ़ना कैसे है, अब जैसे ये थोड़ी बड़ी वर्ड मीनिंग है, मैं उनके लिए बोल रही हूँ जो अभी स्टार्टिंग कर रहे हैं, तो उनके लिए तो ये बड़ी वर्ड मीनिंग है। तो आपको क्या करना है, पहले डेली पढ़ना है। डेली हो गया, इतना पढ़ लिया आपने डेली। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद आपको केट पढ़ना है, केट। अब बचा आपका ली, अब आपने ली पढ़ लिया तो डेली केट ली, डेली केट ली। आप ऐसे पढ़ेंगे ना तो आपको 100% कह रही हूँ डाउट नहीं रहेगा। तो डेली केटली, डेली केटली, डेली केटली, मेरे साथ दोहराइए ताकि आपकी प्रैक्टिस हो सके। डेलिकेटली, समझ में आया? अब हम इसको पढ़ेंगे, I mean इसको पढ़ेंगे। अब इसे यहाँ पर आपको ना एक छोटा सा डाउट होता है कि अगर ES आता है तो उसमें हम कैसे पढ़ें, क्योंकि ES में बच्चे बहुत डाउट में रहते हैं कि इसको क्या पढ़ना है, इज़ पढ़े, श पढ़े, ज़ पढ़े। मैं भी ऐसी कंफ्यूज रहती थी, इसलिए मैं आपको बता रही हूँ। जब मैं छोटी थी और मैं एक्चुअली मैंने आज तक कभी कोई ट्यूशन नहीं करा जब, और मैं एक बहुत ही गरीब परिवार से थी और अभी भी मतलब नॉर्मल हूँ। अच्छा है कि आपके बदौलत ही, आप सबके वजह से ही आज मैं अपनी लाइफ में आगे बढ़ पा रही हूँ। अपनी लाइफ में काफ़ी चीज़ मैंने अचीवमेंट की है सिर्फ आप लोगों की वजह से। आप लोगों का प्यार, आप लोगों का सपोर्ट है, आज मेरे जैसे एक गरीब लड़की भी आगे हैं और मैं चाहती हूँ कि मेरे जैसे और भी जो स्टूडेंट है वो आगे बढ़े। तो सिर्फ एक रीडिंग के वजह से आप लोग पीछे नहीं रहने चाहिए। एक इंग्लिश आपके लिए आपकी सक्सेस में रोक नहीं डाल सकती, आपको आगे बढ़ने के लिए कुछ भी नहीं रोक सकता अगर आप चाहें तो। तो thank you, आपने मुझे इतना सपोर्ट किया और आज मैं आपकी वजह से यहाँ पर हूँ, इसलिए मैं चाहती हूँ कि आपकी भी मैं मदद करूँ। तो यहाँ पर जैसे आप देख रहे हैं, इसमें ES का डाउट मैं आपको क्लियर करती हूँ कि ES कैसे समझ में आएगा। अभी तो मैं आपको एक सिंपल ट्रिक बता देती हूँ कि कभी भी याद रखिएगा, कभी भी अगर आप SES देखें, SES देखें किसी भी बड़ी वर्ड मीनिंग में, तो आप उसे जस पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? जस पढ़ेंगे। हमेशा याद रखिएगा, अगर S के बाद ES है तो आपको S को तो ज़ा पढ़ना है और ES को क्या पढ़ना है, शा पढ़ना है। एक बार मैं लिख देती हूँ, जैसे SES साथ में हो कहीं पर भी, तो S को तो हम ज़ा पढ़ेंगे क्योंकि बीच में S को ज़ा पढ़ते हैं और ES को हम सा पढ़ेंगे, तो ये जस हो जाएगा। तो इस तरीके से याद रखिए, कभी भी SE साथ में होगा तो हम, या फिर ES से पहले S होगा तो हम ES को सा पढ़ेंगे और S को ज़ा पढ़ते हैं, तो ये पोजस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पोजस, पोजस, पोजस। ठीक है, मैं यहाँ लिख देती हूँ ओ ज स, पोजस, ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद लेंचो, लेंचो एक नाम है इसलिए ऐसा पढ़ा जा रहा है। उसके बाद लेंचो एक नाम है, इज़, क्योंकि मैंने बताया कि लास्ट और बीच में एस को जा ही पढ़े, क्योंकि सबसे ज़्यादा हम इसे जा ही पढ़ते हैं। अ फार्मर, फार्मर, because इसे फार नहीं पढ़ना, फार्मर, क्या पढ़ेंगे, फार्मर। एक बार आप भी प्रैक्टिस कर लीजिए ताकि आप अच्छे से पढ़ सकें। अब आप कहेंगे मैं फार्मर क्यों बोल रही हूँ, रॉ क्यों नहीं बोली। देखिए आप इसे दो तरीके से पढ़ सकते हैं। आप लोगों को जो बाहर की कंट्री के लोग होते हैं ना, जैसे अमेरिकन, ब्रिटिश, वो लोग इसे क्या पढ़ते हैं, फार्मर। I mean क्योंकि उनके लिए ना कहीं पर भी AR होता है तो आर को नहीं पढ़ा जाता, लेकिन आप आर को पढ़ सकते हैं क्योंकि हम आर को पढ़ते भी हैं और नहीं भी पढ़ते हैं। तो इसे आप फार्मर भी पढ़ सकते हैं और फार्मर भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो आप दोनों तरीके से पढ़ सकते हैं। हमेशा याद रखिएगा AR अगर बीच में होता है तो उसे क्या पढ़ा जाता है, आर पढ़ा जाता है। AR को हम आर पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये फार्मर भी हो सकता है और फार्मर भी हो सकता है। उसके बाद इसको हु पढ़ते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कि WHO होता है तो हमेशा हमारा W silent होता है और इसको हम हु पढ़ते हैं, तो इसलिए हम इसे हु पढ़ रहे हैं। राइट्स, आप देखिए WR साथ में होता है तो W को नहीं पढ़ा जाता, याद रखिएगा। जैसे इसे हम राइट्स पढ़ते हैं, ठीक है, क्या पढ़ते हैं, राइट्स। एक बार आप भी बोलिए। एक ट्रिक आपको आज मैं बताने जा रही हूँ जो शायद आज तक आपको किसी ने नहीं बताई होगी। हम लोग सोचते हैं कि हमें साइलेंट लेटर का पता कैसे चलता है और साइलेंट लेटर को हम साइलेंट क्यों रखते हैं, अगर हम उसे पढ़ते ही नहीं हैं तो लिखा क्यों जाता है। तो आपको एक राज की बात बताऊं कि साइलेंट लेटर को पढ़ा जाता है। अब आप कहेंगे ये क्या कह रही हैं आप, हाँ मैं बिल्कुल सही कह रही हूँ। हमेशा अमेरिकन या ब्रिटिश लोगों की आवाज़ अगर आप सुने कि वो इंग्लिश में कैसे साइलेंट लेटर को पढ़ते हैं, तो मैं आपको एक ट्रिक बताती हूँ, वो इस तरीके से पढ़ते हैं। अब आप कहेंगे ये तो राइट्स हो गया, नहीं, ये राइट्स ही कहलाएगा, लेकिन जो ब है ना बिल्कुल साइलेंट होता है। I mean silent का मतलब है पढ़ा तो जाता है लेकिन बिल्कुल हल्की सी आवाज़ में। अगर कभी भी आपको नहीं पता कि साइलेंट लेटर को कैसे पढ़ना है या हमें नहीं समझ में आ रहा कि रूल्स कैसे याद करने हैं साइलेंट वाले, तो एक बहुत अच्छी ट्रिक बता रही हूँ आप लोगों को, क्योंकि आप सब हमारे स्टूडेंट हैं और मैं आपके लिए ही चाहती हूँ कि आप जल्दी से सीख सकें। तो हमेशा याद रखिएगा, कभी भी आपको कोई ऐसा लेटर दिख रहा है, आपको नहीं पता कि वो साइलेंट है, लेकिन अगर आप मेरी क्लास ज्वाइन करते हैं या तो आप कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं या आप सिर्फ इसे फ्री में सब्सक्राइब करके भी क्लास ज्वाइन कर सकते हैं।
तो अगर आप क्लास ज्वाइन करते हैं तो शायद आपको इतना तो पता ही होगा कि WR होता है तो W silent रहता है। तो आपको बस एक छोटा सा काम करना है। वैसे भी मैंने आपको एक रूल्स बता रखा है, नहीं भी पता कि WR होता है तो साइलेंट रहता है। तो हमेशा याद रखिए जब दो लेटर साथ में होते हैं और बीच में कोई वोवेल्स नहीं होता है तो पहले वाले को आधा पढ़ते हैं। और जब हम किसी को आधा पढ़ते हैं तो एकदम जल्दी से पढ़ते हैं, जैसे ब्राइट्स, राइट्स, राइट्स, ब्राइट्स, यानी कि ब को बिल्कुल एकदम ऐसे पढ़िए कि आवाज़ ही ना आए। Brights, rights, brights, I mean rights की आवाज़ आ रही, ब एकदम साइलेंट होता है। अब आपको एक चीज़ बताऊँ, जो बाहर के लोग होते हैं, बाहर की कंट्री के, अमेरिकन, ब्रिटिश, वो लोग भी ऐसे ही पढ़ते हैं, ब्राइट्स, ब्राइट्स, I mean ब उनकी आवाज़ होती है बिल्कुल हल्की सी। आप किसी दिन ना जो गूगल ट्रांसलेट ऐप होता है या गूगल जिससे आप इंग्लिश की हिंदी देखते हैं, उस पर एक बार ना सुन के महसूस करिएगा कि वो कैसे पढ़ते हैं। आप राइट्स ही लिख लीजिएगा, ब्राइट्स, राइट्स, राइट्स, ब लिख है लेकिन पता नहीं चलना चाहिए। तो आपको ऐसे पढ़ना है साइलेंट वो, क्योंकि वो आधा है। तो साइलेंट का मतलब यही होता है कि वो भी वह बोलते हैं लेकिन बिल्कुल हल्का कि सुनाई ना दे। ये होते हैं साइलेंट लेटर। अब आगे आगे आप क्लास ज्वाइन करेंगे। अब मैं रीडिंग ज़्यादातर आप लोगों को कराने वाली हूँ, तो जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी कर लीजिएगा, ताकि मैं चाहती हूँ कि ये सारी चीज़ें आपको पता चले जो आज तक आपको किसी ने नहीं सिखाई। इसके बाद आगे बढ़ जाते हैं। लेटर में देखिए डबल टी क्यों आता है। मैं अगर आप लिखना सीखना चाहते हैं तो लिखना भी सीख सकते हैं, क्योंकि मैं ये भी बताती हूँ कि डबल टी क्यों लिखा जाता है, डबल एल क्यों लिखते हैं, डबल पी क्यों लिखते हैं, डबल लेटर क्यों लिखे जाते हैं, लिखने में कैसे पता चलेंगे। अब यहाँ पर एक छोटी सी ट्रिक बताती हूँ कि यहाँ पर हमें कैसे पता चला कि डबल। अब मान लीजिए किसी ने आपको बोला लेटर लिखिए, अब आपको नहीं पता कि यहाँ पर डबल टी लिखा जा रहा है, आप तो ऐसे लिख देंगे लेटर। चलिए आपको आर का भी मैंने बता दिया कि लास्ट में आर के लिए ई आर लिखते हैं, तो आप ऐसे लिखेंगे, आपको थोड़ी ना पता यहाँ पर डबल टी लिखा जा रहा है। तो देखिए दो तरीके होते हैं डबल लेटर को पहचानने के। पहला तरीका, कभी भी अगर किसी भी लेटर में आर जुड़ता है तो हमेशा उसके पहले वाला लेटर डबल हो जाता है। जैसे हमने लेट के आगे आर जोड़ा तो ये हो गया लेटर, तो ये जो टी था हमारा डबल हो गया। एंड दूसरा तरीका होता है, कभी भी जब भी आपके कॉन्सोनेंट जो होते हैं एकदम खींच के बोले जाते हैं, जैसे टर टर, तो हमेशा वो लेटर I mean double हो जाता है। लेकिन इसको और अच्छे से समझने के लिए, एक एक वर्ड को समझने के लिए कि क्या फाइनली टी ही डबल होता है या सारे लेटर क्यों डबल नहीं होते हैं, ये सारी चीज़ें जड़ से समझने के लिए आप कोचिंग कर सकते हैं। लेकिन सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आप चाहे पैसों से पढ़े ना पढ़े, लेकिन पढ़े ज़रूर, चाहे आप कैसे भी पढ़े, कोचिंग से पढ़ें या यूट्यूब से पढ़ें, लेकिन पढ़िएगा ज़रूर। बहुत अच्छी नॉलेज है आपके लिए, बहुत अच्छा है। ये छोटी छोटी चीज़ें ही आपकी इंग्लिश अच्छी करती हैं।
चलिए अब आगे बढ़ जाते हैं। टू गॉड वैन, आप देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एच साइलेंट है। अब एच क्यों साइलेंट है, मैंने आपको एक क्लास में समझाया था, काफ़ी क्लासेस है मेरी, कि कभी भी WHE, कभी भी WHE आता है तो हमेशा हमारा एच साइलेंट रहता है, तो इसको हम वैन पढ़ते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, वैन, क्योंकि एच हमारा साइलेंट है। हिज, आप देखिए यहाँ पर हम इसे हिज पढ़ रहे हैं क्योंकि मैंने बताया कि एस को सबसे ज़्यादा लास्ट में और बीच में ज़ा पढ़ा जाता है। क्रॉप्स, आप देखिए क्रॉप्स में देखिए आप कहेंगे यहाँ पर तो शाह पढ़ा गया है, तो देखिए इससे पहले कोई वोवल्स नहीं है और ये जो शाह है ये आधा है, तो जब आधा शाह होता है तो हम उसे शाह पढ़ते हैं, ज़ा नहीं पढ़ते हैं। तो क रो स, तो पहले क्रो पढ़िए, CRO को क्रो पढ़ेंगे, सी को का पढ़ते हैं जब कोई कॉन्सोनेंट होता है सी के बाद, और क्रॉप्स हो गया। चलिए आर, अब यहाँ पर हम इसे आर क्यों पढ़ते हैं, देखिए कभी भी AR होता है छोटी लेटर में, छोटी वर्ड मीनिंग में, तो हम इसे आर ही पढ़ते हैं, और लास्ट वाले ए को हम पढ़ते ही नहीं है, तो बचा तो AR ना, तो AR को हम आर ही पढ़ते हैं। उसके बाद यहाँ पर और आगे बढ़ जाते हैं। सॉरी अगर आपको वीडियो ज़्यादा बड़ी लग रही हो तो याद रखिएगा किसी भी चीज़ को अच्छे से समझने के लिए थोड़ा तो टाइम चाहिए होता है, तो ये चीज़ें आपको पता ही होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। अब जैसे आप इसको देख रहे हैं, जब इस टाइप की वर्ड मीनिंग होती है ना तो हमारे मन में हमेशा डाउट रहता है कि इसको पढ़े कैसे। तो यहाँ पर मैं दो रूल्स बताती हूँ। सबसे पहले UI को हमेशा ऊ पढ़िए, ठीक है, और ED, अगर आपके मन में डाउट रहता है कि ED को क्या पढ़े क्या पढ़े, बड़ा डाउट करता है ये ED, तो सिंपली आपको एक ही तरीका बताऊंगी, आप इसे अभी डा पढ़े। सबसे ज़्यादा डा पढ़ते हैं तो आप डा पढ़ें, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि टा कब पढ़ते हैं, ईड कब पढ़ते हैं और भी अच्छे से जानना चाहते हैं तो आप कोचिंग ज्वाइन कर सकते हैं। नहीं तो नॉर्मली आप डा तो ज़रूर पढ़ें, अगर आपको नहीं रूल्स याद है तो सिंपली डा ज़रूर पढ़ें। तो इसे क्या पढ़ेंगे देखिए मैं बता देती हूँ। सबसे पहले RUI, इसको कैसे पढ़ना है, आर को रा पढ़ेंगे और UI को रू ऊ पढ़ेंगे, तो रू। उसके बाद हमारा कहाँ गया ये वर्ड मीनिंग, हाँ ये रहा, एन है क्योंकि एन भी इसके साथ था तो रून हो गया। उसके बाद ED को मैंने बताया कि ED कहीं पर भी होगा तो उसे डा पढ़ना है, और रूइंड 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 रूइंड, ठीक है, रूइंड, इस तरीके से पढ़ना है। अब इसे क्या पढ़ेंगे, आस्किंग। अब आस्किंग क्यों पढ़ते हैं, देखिए ASK, जब ए के बाद दो कॉन्सोनेंट होते हैं तो ए को बड़ा आ पढ़ते हैं, तो इसलिए हम इसे आक्श पढ़ते हैं। और उसके बाद ING है तो इंग हो गया, asking, asking for a hundred, hundred, HUN पढ़िए पहले हन, उसके बाद DRED, अब आप इसे पढ़ दीजिए रेड, रेड होता है ना, तो हन रेड, ड हो गया, हंड्रेड हंड्रेड, ऐसे पढ़िए। इसको क्या पढ़ेंगे आप देखिए, बहुत से बच्चे इसमें भी डाउट हो जाते हैं कि इसको कैसे पढ़ना है, तो पहले आप लोग पढ़िए जल्दी से। Very good.
आप जैसे आप देख रहे हैं इसे पे सॉस। आपको बताऊं इंग्लिश में ई को कैसे बोला जाता है, ई को हमेशा नीचे की तरफ बोला जाता है, जैसे पे सॉस, पे सॉस। आपकी जो टंग है ना, I mean जो आपकी जीभ है, उसको नीचे की साइड करके बोलिए ए, पे पे पे। और जब हम ए को बोलते हैं तो उसको ऊपर की तरफ, अपनी जीभ को ऊपर की तरफ करके बोलिए, जैसे पे पे पे। और जब हम लॉन्ग साउंड बोलते हैं तो उसको खींच के बोलते हैं, जैसे पे पे पे। जीभ को एकदम चिपका के ऊपर की साइड पे पे एंड पे। ये सब अभी थोड़ा आपको टाइम लगेगा, लेकिन इसे पेसोस पेसोस, ठीक है। अब जैसे ये हैं, बहुत से बच्चे इसमें भी बहुत डाउट करते हैं कि मैम ऐसे वर्ड को डज पढ़ें या फिर क्या पढ़ें, I mean confuse है। तो इसको do does पढ़ा होगा आपने, लेकिन आप कभी भी जब आप इसे पढ़ते होंगे तो हमेशा डाउट में रहते होंगे कि इसे पढ़ें कैसे। तो अक्सर हम इसे do does पढ़ते आए, लेकिन कभी हमने ये नहीं सोचा कि यहाँ पर हम ओ को साइलेंट क्यों रख रहे हैं। तो देखिए, हम डी ओ होगा तो आप इसे डू पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, डू पढ़ेंगे। लेकिन अगर डी ओ के बाद ई एस आ जाता है तो हम इसे डज पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं, डज पढ़ते हैं। और क्यों? क्योंकि अगर आपका ई एस आएगा तो ओ आपका साइलेंट रखा जाता है, ये रूल्स होते हैं। तो आपको ये डज ही पढ़ना है, आप इसे डूज नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो डज, लेंचोज, लेटर, रिसर्च। अब ये जो चिन्ह है ना, इसको बोलते हैं अपोस्ट्रोफी एफ, इसका मतलब होता है काकी, ठीक है। अब देखिए लेटर, इसको रिच पढ़ेंगे या रैच पढ़ेंगे, हम लोग कंफ्यूज रहते हैं कि इसे रिच या फिर रैच पढ़े। तो आप बताइए आप क्या पढ़ते हैं, जल्दी जल्दी मैसेज करके बताइए। तो आपको एक ही चीज़ बोलूँगी, आप इसे रीच पढ़ें, क्योंकि ई ए को हम सबसे ज़्यादा ई ही पढ़ते हैं, ए बहुत ही कम जगह पढ़ते हैं। तो अगर आपको नहीं समझ आता कि क्या पढ़ना है तो आप इसे ई ही पढ़िए। रीच गॉड डज, अभी बताया, गॉड सैंड, ई को ए पढ़ेंगे, हिम, आई को ई पढ़ते हैं, द मैंने बताया था, मनी, मनी ले लेते हैं। अब मनी में हम ओ को आ क्यों पढ़ रहे हैं, पहले तो ये चीज़ जान लेते हैं। मैं मनी यहाँ लिख देती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझा सकूँ, क्योंकि ओ एन होता है तो हम ओ एन को अन पढ़ते हैं, और जब ओ एन लास्ट के करीब होता है ना तो ओ एन को हम मौन की जगह मन पढ़ना पसंद करते हैं, और ई वाई को ई पढ़ा जाता है। तो ये क्या हो गया, मनी, मनी, क्वेश्चन मार्क। इसे थिंक पढ़ेंगे। वैसे तो हम टी एच को दा पढ़ते हैं, लेकिन कुछ वर्ड मीनिंग में था भी पढ़ा जाता है, जैसे इसे थिंक पढ़ते हैं, थिंक नहीं पढ़ देंगे। वॉट अभी बताया था, वॉट या वॉट पढ़ सकते हैं। योर, आप देखिए वाई को या पढ़ते हैं शुरू में, ओ और यू को ओ पढ़ेंगे, मैंने बता रखा है। नहीं पता तो आप कोचिंग भी ज्वाइन कर सकते हैं या फिर सब्सक्राइब करके देख सकते हैं। तो इसे योर पढ़ते हैं।
आंसर, आंसर पढ़े या आंसर पढ़े, बहुत ही डाउट रहता है। अब आप कहेंगे कि आंसर पढ़ना सही है या फिर आंसर पढ़ना सही है। बहुत से बच्चे आंसर पढ़ते हैं, बहुत से बच्चे आंसर पढ़ते हैं। तो आप इसे आंसर ही पढ़े क्योंकि यहाँ पर डब्लू आपका साइलेंट रहता है, तो आंसर गलत है, आंसर राइट है। टू मैंने बताया कि टी ओ को टू पढ़ते हैं, ठीक है। उसके बाद दीज, अब देखिए क्योंकि मैंने बताया कि बीच और लास्ट में एस को जा पढ़ते हैं तो ये हमारा दीज हो गया। क्वेश्चन, आप देखिए क्वेश्चंस, क्वेश्चंस नहीं क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं क्वेश्चन, क्योंकि मैंने आपको एक रूल्स अभी बताया था कि एस के बाद अगर TION होता है तो TION को शन की जगह चन पढ़ा जाता है, तो ये क्वेश्चंस होता है, क्वेश्चंस। इसे हम वुड पढ़ते हैं क्योंकि हमारा जो एल होता है ना वो साइलेंट होता है, तो वुड we and. अब इसे गेस पढ़े या गीस पढ़े या गूस पढ़े, तो इसे गैस पढ़े। I mean क्यों इसे इस तरीके से पढ़ा जाता है मैं आपको पहले ये बता देती हूँ। अब आपका ना एक डाउट है, वैसे तो इसे गैस पढ़ेंगे, गैस, गैस या फिर गैस। पहले तो ये बताइए गैस पढ़ें या गैस पढ़ें, जल्दी से बताइए, जल्दी जल्दी मैसेज करके। तो अभी तो आप इतना याद रखिए कि इसको गैस पढ़ना है, गैस, गैस। आप देख रहे हैं जो सीटी की आवाज़ निकले ना, गैस, गैस, इतना फ़र्क होता है इसमें। आप लोगों को मैं बता दूं, मतलब एक छोटी छोटी सी चीज़ें भी बहुत काम की होती है इसमें। जो मेन जो टॉपिक होता है वो होता है बोल के समझना, वो भी मैं आपको सिखाने वाली हूँ। उसके बाद जैसे हाउ, अब देखिए यहाँ पर HOW को हा, एच को तो हमने हा पढ़ा और OW को आओ पढ़े, तो ये हमारा how the story. तो ST को स्टा पढ़ा, S को इस पढ़ा, T को टा पढ़ा, O को ओ और R को रा, और लास्ट वाले Y को ई पढ़ते हैं। तो स्टोरी कंटिन्यू पढ़े या कंटिन्यू पढ़े, बहुत डाउट है बच्चों का कि कंटिन्यू सही है या कंटिन्यू सही है। और जब मैं भी इंग्लिश सीखती थी, I mean जब मैं 6-7 क्लास में थी, तो मेरे साथ भी यही डाउट होता था। जब सर बोलते थे कि कॉन्टीन्यूस टेंस है या कंटिन्यूस टेंस है, तो मैं क्या करती थी, मैं बार बार गलत बोलती थी और सर या मैम मुझे बोलती थी कि ऐसे नहीं बोलते, ऐसे बोलते हैं हमारे स्कूलों में। तो ये डाउट आपके मन में भी रहता होगा, मैं समझती हूँ। तो डाउट कैसे क्लियर करना है, तो उसको कंटिन्यूस पढ़ें, कंटिन्यूस। अब आप कह रहे हैं कन क्यों पढ़ रहे हैं हम, इसे कौन क्यों नहीं पढ़ रहे। तो एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा, सच बताऊँ मैंने इंग्लिश को वहाँ से पढ़ा है ना जहाँ से हम सोच नहीं सकते। मतलब मैंने एक एक चीज़ को, जैसे मैं जब कुछ भी चीज़ पढ़ती हूँ तो मुझे ये रहता है कि ऐसा क्यों किया जाता है। जैसे अब मैं इसे कन पढ़ रही हूँ, तो इसे कौन क्यों नहीं पढ़ते, ओ को तो ओ पढ़ते हैं, तो यहाँ पर कौन क्यों नहीं पढ़ते। तो मैंने वहाँ तक रिसर्च करी कि ऐसा क्यों होता है। तो मैं आपको बताऊँ, क्योंकि मैंने खुद ने ये सवाल के आंसर निकाल के ही मैं आपको आंसर बता रही हूँ। हमेशा कहीं पर भी आपको CON दिखे तो हमेशा इसे कन पढ़ा जाता है, कौन नहीं पढ़ते हैं। CON को आपको हमेशा कन पढ़ना है, तो कंटिन्यूस होता है, continuous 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 continuous. Okay, तो प्लीज़ CON को कन पढ़िए, कौन मत पढ़िए। तो मैं नहीं चाहती कि मेरी तरह आपको सब टोकें। टीचर टोकते हैं तो कोई बात नहीं, टीचर हमारे अच्छे के लिए हमें टोकते हैं, लेकिन कोई और जब हमें टोकता है ना तो हमें बुरा लगता है, तो वो फील आपको नहीं होना चाहिए। आप अच्छे होने चाहिए, आपको आगे तक, अगर खासकर हम लोग बड़े हैं या फिर हम स्कूल टाइम में नहीं हैं, स्कूल में पढ़ते हैं तो बात अलग होती है, अगर हम ऑफिस या फिर किसी और जगह होते हैं जैसे हाउस वाइफ हैं, और जब उनके बीच में हम गलत पढ़ते हैं तो ज़्यादा फील होता है, तो वो फील नहीं होना चाहिए। वो बहुत ही मतलब अजीब लगता है जब कोई हमें टोकता है, अरे इसको ऐसे नहीं ऐसे बोलते हैं, तो ऐसा लगता है कि मतलब उस टाइम को मैं आप ही समझ सकते हैं उस टाइम कैसा फील होता है, तो वो सभी समझ सकते हैं क्योंकि सबके साथ एक ही जैसी फीलिंग होती है। इसको पढ़ते हैं V for, V for. अब यहाँ पर आप देखिए, वैसे तो मैंने बताया कि DE होगा तो उसे डी पढ़ें, लेकिन वी होगा तो उसे we for पढ़ें, क्योंकि वी को आप अलग भी पढ़ते हैं। आप ऐसे डाउट क्लियर करिए कि जब हम वी अलग होता है ना, डी अलग नहीं होता है, डी आपको कहीं अलग दिखेगा नहीं, लेकिन वी का मतलब होता है होना। तो जो वर्ड मीनिंग अलग होती है ना उनको आप ई पढ़िए, और जो अलग नहीं होती है उनको आप ए पढ़िए। तो ये क्या हो गया, we for. उसके बाद यू तो मैंने बता दिया, विगिन। अब यहाँ पर मैंने वही देखिए वी पढ़ते हैं और इसे गिन पढ़ेंगे क्योंकि आई को ई पढ़ रहे हैं, तो विगिन टू रीड, इसे रीड भी पढ़ सकते हैं, रेड भी पढ़ सकते हैं। अगर आप किसी पास्ट स्टोरी को पढ़ रहे हैं, कोई पास्ट में स्टोरी है तो आप इसे रेड पढ़िए, और प्रेजेंट स्टोरी को पढ़ रहे हैं तो आप इसे रीड पढ़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद इट, तो रीड रेड दोनों ही राइट है, बस हमारी स्टोरी पे आप अगर रीड पढ़ें तो वो भी गलत नहीं है, आप रीड भी पढ़ सकते हैं, रेड भी पढ़ सकते हैं। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। है तो छोटा सा ही चैप्टर, चैप्टर तो हमने पढ़ा ही नहीं है अभी, तो सिर्फ थोड़ा सा ही पढ़ा है, उसमें आप देखिए कितना कुछ हमने सीखा है। तो अगर मैं आपको हिंदी की इंग्लिश बताऊंगी तो आपको बहुत टाइम लग जाएगा, और अभी मैं सिर्फ आपका फोकस रीडिंग पे कराना चाहती हूँ, आपकी रीडिंग अच्छी करना चाहती हूँ, तो इसलिए मैं आपको अभी ट्रांसलेट नहीं करना सिखाऊंगी, सिर्फ आपको वर्ड मीनिंग की कराऊंगी। कल से जो वीडियो आएगी ना रीडिंग की, उसमें लास्ट में मैं आपको वर्ड मीनिंग भी समझा दूंगी, लेकिन आज हमारी वीडियो ज़्यादा लॉन्ग हो गई है तो मैं अभी आपको आगे नहीं बताऊंगी। बस इतना ही कहना चाहूँगी कि अगर आप भी मेरी तरह सहमत हैं, आपने भी काफ़ी परेशानियों का सामना करा है इंग्लिश की वजह से, तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, क्योंकि अगर आप मेरे जैसे स्टूडेंट हैं तो आपको इस चैनल की बहुत ज़रूरत है। जैसे मुझे ज़रूरत थी इंग्लिश की, मैंने काफ़ी मेहनत के बाद ये सब रिसर्च किया है।